स्वास्थ और सौंधरी के वीडियोज को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल के बेल आइकल को क्लिक कर दे ताकि हमारे आने वाली वीडियोज की अपडेट्स आपको मिलती रहे स्वास्थ और सौंधरी नमस्कार दोस्तों स्वास्ति और स्वांधरी में आपका एक वर फिर से स्वागत है। पोशन देता है। अगर बालों में आवला पौडर का इस्तमाल लियमित रूप से किया जाए तो आपके बाल और समय सफिद होने से बचे रहेंगे। इसके साथ ही बालों की बहतर हेल्थ के लिए नारियल तेल यानि कोकोनट ओयल का इस्तमाल खूब किया जाता है। पालों को लंबा वो घना बनाने में भी मदद करता है। देखा जाए तो आपला पौडर और नारियल तिल दोनों को अलग-अलग भी इस्तमाल में लाया जा सकता है। लेकिन जब दोनों को एक साथ मिलाकर लगाया जाता है तो फाइदा कई गुड़ा जादा देखने को मिलत तो फिर आपला पौडर और नारियल तिल को अपने बालों में कैसा अपलाई करना है इसके बारे में जाने के लिए बने रेस वीडियो के साथ। इसके लिएक बॉल में दो चमच आपला पौडर ले ले। इसके बाद इसमें एक चमच नारियल तिल डाल दे। इसके बाद इसमें दो से तीन चमच पानी डाल कर अच्छे से मिक्स कर लिए। जब यह अच्छे से मिक्स हो जाए तब इसे हेल डाइब ब्रश की मदद से अपने पूरे बालो में अपलाई कर ले। एक सी दो घंटा बालो में लगा रहने दे। फिर किसी हरबल या माइल शैंपू की सहाइता से बाल दो ले। बहतर रिजल्ट पाने के लिए वीक में दो से तिन दिन इस पैक को चरूर ट्राय करें। आवला पाउडर और नारियल तिल से बना पैक बालो के लिए काफी फायदमन माना जाता है। नियामित इस पैक के इस्तमाल से रूखे वब बेजान बालो की समस्या दूर हो जाती हैं। साथी बाल सिल्की, सौफ और शैनी दिखने लगते हैं। तो फिर आज आपने इस वीडियो में अपने बालो में आवला पाउडर के साथ नारियल तिल लगाने के कुछ बहतरिन फायदों के बारे में जाना। आशा है आपको हमारा की वीडियो अवशी ही पसंद आया होगा। हमारे नएने स्वास और सौंदरी सम्मंदी जानकारियों को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए तथा हमारी वीडियो पसंद आई हूँ तिसे लाइप और शेयर चरूर करें ताकि इसी तरह हम नएने जानकारियां आप तक पहुचाते रहें। दालिवाद दालिवाद